आए दिन POK के अंदर दो, चार, छः, सात निर्मम हत्याएं सेना के द्वारा हो रही हैं। आज पूरा पाकिस्तान के कब्जे वाला kashmir खड़ा होकर के चिल्ला रहा है और चीख चीख करके चिल्ला रहा है कि हे पाकिस्तान, हमें आज़ाद करो, हमें हिंदुस्तान के साथ जुड़ना है। कि तुमको अगर छः महीने तक बांध करके भी रखा जाए ना और उसको खोलोगे तो फिर भी टेढ़ी मिलेगी। सेम वही हालत पाकिस्तान की है, बिल्कुल घर के एकदम नकारे बच्चे की तरह, जो बिल्कुल नालायक है, नकारा है, निकम्मा है और अच्छा बनने की कोशिश करता है, दिखाता है, पर वो अच्छा है नहीं।
कई एक्टर्स और एक्ट्रेस थे जिन्होंने डाला था ऑल आइज ऑन रफा। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, अब क्या तुम्हारे आंख में क्या मोतियाबिंद हो गया है क्या भैया? मोतियाबिंद हो गया कि तुम लोग नहीं डाल रहे हो कि all eyes on Jammu Kashmir, all eyes on श्रद्धालु नहीं डालोगे क्योंकि आंख में मोतियाबिंद है। और सबसे पहले बात बोलूंगा, ये गद्दार है, ठीक है। एक फिर से ट्रेंड चलाना चाहिए हम लोगों को, बायकॉट बॉलीवुड।
modi जी छोड़ने वाले तो है नहीं। कांग्रेस ने स्वयं चिट्ठियां लिखी थी वे इन इन चैनलों को जो बंद करा जाए, यूट्यूब चैनलों को, और जो है ताकि हमारा नैरेटिव आगे पुश हो जाए। तो जितने भी यहाँ पर जो हिंदुत्व और सनातन की बात करते हैं, आप देखिए उन सभी चैनलों की आपको भी मालूम होगा सबकी व्यूअरशिप कम कर दी।
क्या एक बार फिर से वो समय आ गया जब भारत को POK पे नजर डालनी चाहिए? क्योंकि POK के अंदर से ही आवाज उठ रहा है, हमें भारत में ले लीजिए जनाब।
देखिए, कहीं ना कहीं पाकिस्तान अधिकृत kashmir का यहाँ तक कि वहाँ की कोर्ट कह रही है कि भैया ये हमारा हिस्सा नहीं है, और POK के लोग निकल करके बाहर आ रहे हैं, शोर शराबा कर रहे हैं कि भैया हमें बख्श दो, हमें भारत के साथ जाने दीजिए। आपके पास इतना पैसा नहीं है कि उन लोगों को सस्ता राशन दिला सकें, आपके पास इतना पैसा नहीं है कि उनको मूलभूत सुविधाएं दे सकें, आपके पास इतना पैसा नहीं है कि उनको बिजली दे सकें, आपके पास इतना पैसा नहीं है कि उनको घर सक-, दे सकें, और ये सब तो मूलभूत आवश्यकताएं हैं। आपके पास तो इतना भी नहीं है कि उनको सुरक्षा दे सकें। आए दिन POK के अंदर दो, चार, छः, सात निर्मम हत्याएं सेना के द्वारा हो रही हैं। आज पूरा पाकिस्तान के कब्जे वाला kashmir खड़ा होकर के चिल्ला रहा है और चीख चीख करके चिल्ला रहा है कि हे पाकिस्तान, हमें आज़ाद करो, हमें हिंदुस्तान के साथ जुड़ना है। कहीं ना कहीं विश्व स्तर पर भारत के बढ़ते हुए कद को इस बात को दर्शाता है। प्रधानमंत्री modi जी की नेतृत्व शैली में भारत की ग्रोथ इस बात को दर्शाती है कि POK पर कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री जी को देखना चाहिए और यूएन को भी देखना चाहिए किस प्रकार से पाकिस्तान की सरकार वहाँ की आवाम को परेशान करने का काम कर रही है, उनकी आवाज़ को दबाने का काम कर रही है। ये बहुत ही शर्मनाक बात है। वहाँ की आवाम की बात सुननी चाहिए और कहीं ना कहीं वो अगर नहीं रहना चाहते आपके साथ तो उनको आज़ाद करना चाहिए। यही नारे, यही नारे पंद्रह बीस साल पहले भारत से लगते थे कि हमें पाकिस्तान में जाना है। आज देख लिया, वक्त बदल गया, समय बदल गया, जज्बात बदल गए, हौसले बदल गए, हालात बदल गए। आज वो कह रहे कि हमें भारत के साथ शामिल होना है।
क्या लग रहा है ये जो मौजूदा इस बार जो एनडीए की सरकार बनी है, इतना दम है वापस से POK को मिलाया जा सकता है? क्योंकि गठबंधन की सरकार है, पूर्ण बहुमत नहीं आई।
सर कैसी बात कर रहे हैं आप, ओ नाइन चैनल के इतने बेहतरीन पत्रकार हैं, अब तो वक्त बदल दो तुम यूं डरते डरते जीने का।
और दुनिया को एहसास कराओ छप्पन इंची सीने का, क्योंकि प्रधानमंत्री जी का छप्पन इंच का सीना है, इसका एहसास पाकिस्तान को दो चार दिन के अंदर हो जाएगा, POK से पहले, POK से पहले ही हो जाएगा। पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान वो आप कहते नहीं, एक कहावत सुनी होगी आपने कि, कि तुम कभी सीधी नहीं होती, वो नाटक तो कर सकते सीधे होने का, कि तुमको अगर छह महीने तक बांध करके भी रखा जाए ना और उसको खोलोगे तो फिर भी टेढ़ी मिलेगी। सेम वही हालत पाकिस्तान की है, बिल्कुल घर के एकदम नकारे बच्चे की तरह, जो बिल्कुल नालायक है, नकारा है, निकम्मा है और अच्छा बनने की कोशिश करता है, दिखाता है, पर वो अच्छा है नहीं। बिल्कुल पाकिस्तान की हालत और राहुल गांधी मैच करती है। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं, मोदी जी के नेतृत्व में पाकिस्तान के कब्जे वाला kashmir भारत में बहुत जल्द शामिल होगा। ये बात प्रधानमंत्री और गृह मंत्री बहुत पहले कह चुके हैं, लेकिन अब तो पाकिस्तान की आवाम चिल्ला रही कि हमको नहीं रहना पाकिस्तान के साथ। अब आप एक बात बताइए, जब वो खुद ही नहीं रहना चाहते, अब बेवफाई का इल्जाम प्रधानमंत्री जी पर क्यों? अब बेवफा तो आपके अपने हैं, इस बात को ध्यान दीजिए। पाकिस्तान के कब्जे वाले kashmir के लोग आज साफ-साफ कह रहे हैं कि बाद में मुझसे ये ना कहना कि घर पलटना ठीक है, और वैसे सुनने में आया कि रास्ता ठीक है, और साग से पत्ता गिरे, बारिश रुके, बादल छटे, मैं ही तो सब कुछ गलत करता हूँ, चलो अच्छा ठीक है। जब सब कुछ गलत ही कर रहे हैं वो लोग तो भारत के साथ शामिल होने जा रहे हैं, ठीक है, क्या गलत है इसमें सर?
9 जून 2024 को एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी जी शपथ ले रहे हैं, दूसरी तरफ जम्मू में गोलियां चल रही है। ये इत्तेफाक तो नहीं हो सकता है, तो फिर इसे साजिश समझा जाए, और अगर साजिश है तो किन लोगों ने ये करवाया है, बताइए।
सर देखिए, आपके चैनल के माध्यम से जिन्होंने साजिश करी वो कान खोल करके सुन लें, या रुई लगा रखी हो तो उसको निकाल लें, ये एक भी बक्सा नहीं जाएगा, ये सारे ठोके जाएंगे। आप आजकल बहुत न्यूज देख रहे होंगे कि अज्ञात लोग गए और एक को ठोक दिया, भारत विरोधी बयान दे रहा था, अज्ञात लोग पहुंचे और ठोक दिया, पर अभी तक अज्ञात ठोक रहे थे। आपको दो चार दिन के अंदर खबर मिलेगी कि पाकिस्तान में सब लोग सो रहे थे और जिन्होंने भारत के ऊपर बस के ऊपर हमला करा उनको पाकिस्तान के अंदर भारत की सेना गई और ठोक करके वापस आई। ये आप बहुत जल्द सुनोगे। और ठोकेंगे, हाथ मुंह में हाथ दे करके जीप खींच लेंगे और इनको बताएंगे, ये जो बैठे हुए इनके पाकिस्तान के आका बैठे हुए हैं, जो उनको अपने आप को इनको लग रहा, इन्होंने गलत सोच लिया, इन्हें लगा कि भारत के अंदर कांग्रेस की सरकार बन रही है, इसलिए इन्होंने इस तरीके का हमला कर दिया। पर वक्त और जज्बात इनके सब कुछ चेंज हो गए। ये सरकार प्रधानमंत्री मोदी जी की बन रही है। और मैं इनको क्या देना चाहता हूँ कि नई सदी का भारत है, ये बासठ वाला दौर नहीं। हम दुनिया के दादा हैं, हम दिल्ली हैं, लाहौर नहीं। और उरी का उत्तर घर में घुस के ठोक के देना सीख लिया और पुलवामा का उत्तर बालाकोट से देना सीख लिया। तो इस चीज को समझिएगा, इस चीज का भी उत्तर अब जो इन्होंने reasi में करा है ना jammu kashmir के अंदर, इसके ऊपर भी मिसाल दी जाएगी। जब इनके बच्चे होंगे तो ये बताएंगे कि इन्होंने गलत करा था, आपके अब्बू ने गलत करा था, अंदर पाकिस्तान में घुस करके ठोक के गई है indian army. इस बात को देख लीजिएगा, क्योंकि भारतीय सेना है, घुस करके मारे ये झुके कभी ना, और खींच करके मारे वो है भारतीय सेना।
एक और एयर स्ट्राइक की देश उम्मीद कर सकता है, आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा।
सर देखिए, भगा भगा कर मारा है, कबर तुम्हारी खोदी है और दिल्ली की गद्दी पर बैठा बाप तुम्हारा modi है। इस चीज को सोचना भी मत कि तुम बख्शे जाओगे, ये सब के सब ठोके जाएंगे और पाकिस्तान के अंदर घुस करके ठोके जाएंगे। आप देख लीजिए, मेरा इंटरव्यू सेव कर लिया जाएगा। बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी? मुश्किल से मुश्किल एक हफ्ता, ईद आने वाली है ना, बिस्मिल्लाह लाहौर में ही पढ़ेंगे, देख लेना।
चलिए अब, अब हम आते हैं वापस से ऑल आइज ऑन रफा कहने वाले ऑल आइज ऑन reasi पे चुप क्यों हो जाते हैं, मौन क्यों हो जाते हैं?
देखिए, ये जो बॉलीवुड गैंग की बात कर रहे हैं ना आप, ये बॉलीवुड गैंग आज का नहीं है। जब इस देश के अंदर एक भक्त टी सीरीज के मालिक गुलशन कुमार के ऊपर भी गोलियां चली थी ना, तो ये जो आज किंग खान सोलह का डोला छियालीस की छाती जो घूम रहे हैं, सीधी बात बोलूं घुमानी नहीं आती, ये तब भी चुप थे। इनके भाई के गोली लग जाएगी तब भी चुप रहेंगे, क्योंकि इन लोगों को पैसा मिलता है पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद करने का। पा-, भारत से चार हजार किलोमीटर दूर रफा के अंदर कुछ गलत हो रहा है, हमास ठोका जा रहा है जो कि आतंकवादी संगठन है, तो रोहित शर्मा की बीबी की आंख खुल जाती है, उनको ट्वीट करने का टाइम मिल जाता है। माधुरी दीक्षित ट्वीट करती हैं, बड़े-बड़े सुपरस्टार आके ट्वीट करते हैं कि ऑल आइज ऑन रफा। पर जब पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं को प्रताड़ित किया जाता है, उनके मंदिर तोड़े जाते हैं, तो ये सारे के सारे सुपरस्टार दुपक जाते हैं। ये हमारे देश का दुर्भाग्य है सर, जिस देश के अंदर एक सौ दस करोड़ हिंदू हैं, उसके बावजूद हम हीरो किसको मानते हैं? सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान। क्यों? क्योंकि हमारा समाज किसी को जाति धर्म के आधार पर विरोध नहीं करता, पर ये लोग जानबूझ करके हमारे सनातन संस्कृति को बदनाम करने का काम करते हैं। ये दो कोड़ी के एक्टर आमिर खान अपनी फिल्म में भगवान शंकर को नचवाता है, भगवाता है। अरे तेरी इतनी औकात है तो एक फिल्म में भगवा किसी मौलवी मौलाना को, हम भी देखते हैं, हम भी, हमें भी तो मजा आना चाहिए देखने में, पर नहीं करेंगे क्योंकि सनातन एक्सेप्ट करना जानता है। हमें पता है सनातन कभी खत्म नहीं हो सकता, क्योंकि जो सत्य है, जो जिसका ना कोई अंत है ना आदि है, जो अनंत है, वही सनातन धर्म है। अरे सर ये क्या खत्म करेंगे सनातन को? मैं एक कट्टर हिंदू सनातनी हूँ, मैं सूरज की पूजा करता हूँ, औकात है तो सूरज को खत्म कर दो। मैं एक कट्टर हिंदू सनातनी हूँ, मैं जल की पूजा करता हूँ, औकात है तो सारा पानी सुखा दो। मैं एक कट्टर हिंदू सनातनी हूँ, अग्नि की पूजा करता हूँ, औकात है तो अग्नि को खत्म कर दो। ये लोग क्या खत्म करेंगे सर? हमें पता है कि हमारा धर्म कभी नहीं खत्म हो सकता, इसीलिए हम ये नहीं कहते कि गुस्ताखी रसूल की एक ही सजा, ये चेंज कम वो जुदा तन से जुदा, ये हम ये नहीं कहते हम। लेकिन इतना जरूर सीख गए हैं कि अब हमारे सनातन संस्कृति के बारे में कोई बोलेगा तो जिब्बान खींच लेंगे और उसको बताने का काम करेंगे कि एक सौ दस करोड़ हिंदुओं की क्या पावर है। आज बताइए ना सर, ये लोग कहाँ दुपक करके बैठ गए हैं? ये सारा का सारा ये दाऊद, दाऊद वुड, इसको बॉलीवुड मत कहिए, ये दाऊद वुड कहिए, आतंकवादी वुड कहिए, ये लोग क्यों निकल करके नहीं आ रहे? जब इन्होंने गुलशन कुमार जी की हत्या पर चुप रह गए तो आपको लगता है कि ये, ये तब क्यों नहीं आए जब श्रद्धा के पैंतीस चाकू लग गए थे?
ये तब क्यों नहीं आया जब साक्षी को फ्रिज में डाल दिया गया कि ऑल आईज ऑन साक्षी, तब क्यों नहीं करा इन्होंने?
जम्मू कश्मीर में वैष्णो देवी जा रहे माता के भक्तों को टारगेट किया जाता है जानबूझकर, नौ श्रद्धालुओं की मौत हो जाती है, तैतीस घायल हो जाते हैं। क्या ये नहीं लग रहा ये जानबूझकर जो माता वैष्णो देवी भक्त जा रहे हैं उन्हें टारगेट किया गया, हिंदू धर्म को टारगेट किया गया?
सर देखिए, कहीं ना कहीं ये सनातन को ही टारगेट करने का काम है। और मैं बता देना चाहता हूँ, वो तो सरकार भारतीय जनता पार्टी के इस देश में, नहीं तो इन लोगों के जो मसूबे हैं और जिस प्रकार से पाकिस्तानी नेताओं के बयान आते हैं कि हमें पाकिस्तान से बात करनी चाहिए, पाकिस्तान के पास एटम बम रखा हुआ है, तो हमने क्या दिवाली के लिए रख रखे हैं? एक बात बताइए, हम हम क्या आइटम बम के हम पावर नहीं है? हमारे पास क्या बड़ी बड़ी मिसाइलें नहीं है? किस लिए है सर? ये दिवाली के लिए नहीं है। अगर पहली बात तो आज का भारत किसी को छेड़ेगा नहीं, पर अब कोई छेड़ेगा तो उसे छोड़ेगा भी नहीं, घर में घुसेगा और ठोक करके आएगा, जैसे हर बार ठोकते हैं। इस बात को समझ लीजिए। मैं आपको फिर बता देना चाहता हूँ, जो भी इन्होंने जम्मू कश्मीर में वैष्णो देवी माता के श्रद्धालुओं के साथ किया, वो लोग शिवखोड़ी से दर्शन करके आ रहे थे, उसमें एक दो साल का बच्चा है जिसको गोली मार दी इन लोगों ने, उसका क्या कसूर था सर? और आपके चैनल पे बता रहा हूँ, ये गोलियां किसी पहाड़ी से छुप करके नहीं चली हैं कि दुपक करके फायरिंग कर दियो गाड़ी के ऊपर। ये पूरा प्रायोजित आतंकवाद है।
गाड़ी के सामने आकर गोली
बीच चौराहे पर, बीच रोड पर आकर के सामने से पहले ड्राइवर को गोली मारी गई, जब गाड़ी खाई में गिर जाती है उसके बावजूद इन लोगों ने निहत्थे श्रद्धालुओं के ऊपर गोली चलाई, तो इसका बदला इस देश का 110 करोड़ हिंदू छोड़ भूलेगा नहीं। और मुझे विश्वास है अपने देश के गृह मंत्री, प्रधानमंत्री पर कि आने वाले दो चार दिन के अंदर पाकिस्तान को उसकी औकात दिलाए दिखाएंगे और उनको इससे पहले इतना बड़ा तोहफा देंगे कि लाहौर और कराची में जय श्री राम जय श्री राम मचेगा।
अब गृह मंत्रालय का भी बयान आ गया है कि किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा और सख्त एक्शन लिए जाएंगे। तो क्या देश वाकई में एक बार फिर से वही सवाल करना चाहूंगा, एक बड़े स्ट्राइक की तरफ देख रहा है, एक बड़ा स्ट्राइक आने वाले दिनों में होने वाला है।
सर बड़ा स्ट्राइक नहीं, बहुत बड़ा स्ट्राइक होने वाला है। आपने देखा सेना पर पत्थरबाजी होती थी, अब हो रही है क्या? तो क्या क्यों नहीं हो रही? क्योंकि सेना पर पत्थरबाजों को कोई इतना बतला दो, ये गांधी के गाल नहीं है, उनको इतना समझा दो। और मोदी जी से कहना चाहता हूं, एक बार तो सेना की उसको मन की कर लेने दो और एक बार पत्थर का उत्तर गोली से ले लेने दो। एक बार अगर मोदी जी ने सिर्फ इशारा कर दिया यूं, तो पाकिस्तान का पता भी नहीं लगेगा कि भारत की नक्शे पर है कि नहीं है, था कि नहीं था, निस्तो नाबूद हो जाएंगे ये।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत बेबाकी से अपनी बात रखी है। वापस से हम आते हैं उसी सवाल पे, कैसे देख रहे हैं जम्मू के इस अटैक
अरे बहुत ही निंदनीय घटना है और जिन जिहादियों ने करा है, मैं तो यही बोलना चाहूँगा, प्रधानमंत्री जी से निवेदन करता हूँ कि आज से कल तक इतना ज़बरदस्त इन पर surgical strike, इतना बढ़िया स्ट्राइक होना चाहिए कि पूरा इनका जो इतिहास और इनका आने वाला फ्यूचर है सारा मिट जाए, सारी कहानी ध्वस्त हो जाए इनकी।
कैसे मिटेगा ये ये इनका जो मंसूबा है पाकिस्तान?
अच्छा, एक बात बताइए, हमारे धर्म में बोला जाता है कि अहिंसा परमो धर्म, ये तो हम लोगों ने सुन लिया है, लेकिन एक चीज़ हम भूल जाते हैं, हमारे धर्म में ये भी बताया जाता है कि अगर अहिंसा परमो धर्म है तो धर्म हिंसा तथैव च, यानी उस धर्म की रक्षा के लिए हम इनकी बांस, इनमें मतलब बढ़िया बांस कर सकते हैं, खुले शब्दों में बोलूँ तो बांस कर सकते हैं बढ़िया। और मोदी जी को पता है कि कैसे इन विपक्ष, इन
वो पंचायत वाला नुकीला बास की तो बात नहीं कर रहे आप।
उससे भी नुकीला बांस रखे हैं मोदी जी, और उस नुकीले बांस का नाम है surgical strike, उस नुकीले बांस का नाम है एयर स्ट्राइक, ठीक है। और बहुत बढ़िया से हम लोग करना जानते हैं इस बांस को, और बहुत बढ़िया से करेंगे इस बांस को हम लोग।
इस सरकार में मोदी जी को इतना पावर है, कर लेंगे ये इंडिया वाली, क्योंकि मिली जुली सरकार है।
भैया यहाँ पे अगर कोई भी, कोई भी उस एनडीए में जो भी दल शामिल है, अगर इस चीज़ का विरोध करते हैं तो साफ-साफ इससे पता चलेगा कि वो लोग घटिया मानसिकता वाले हैं, वो लोग भी देश के गद्दार हैं अगर मना करते हैं तो, ठीक है। और बात रही मोदी जी की, तो मोदी जी छोड़ते नहीं है। अगर मोदी जी कहते हैं कि अगर भारत में बैठे किसी भी बंदे को, किसी भी लोगों को, किसी भी आदमी को अगर थोड़ा सा भी नुकसान पहुंचेगा तो हम भैया छोड़ेंगे नहीं। और इन्होंने पहले भी, पहले भी ये चीज़ इन्होंने करा है। आप देख लो इसके पहले जो उरी वाला हमला हुआ, हमने जवाब दिया ना, बढ़िया जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया, घर में घुस के मारे। वैसे ही उसी प्रकार से इस हमले का भी जवाब, जवाब देंगे हम लोग और घर में घुस के मारेंगे।
जम्मू में जिस दिन मोदी जी शपथ ले रहे उसी दिन गोलियां चल रही है, किसका हाथ हो सकता है? क्योंकि एनआईए तो जांच कर रही है, वो सामने आएगा निकल कर, लेकिन इसमें इस वक्त क्या लग रहा है, क्योंकि पूरे चुनाव में भी हमने देखा है पाकिस्तान से कांग्रेस के लिए कैसे कैसे बयान आते थे, कैसे कैसे प्रेम मोहब्बत वहां से बरसाए जा रहे थे,
आप देखो ना, अभी चुनाव का माहौल जब चल रहा था कुछ दिन पहले, तो पाकिस्तान के संसद से आवाज़ उठती थी कि कांग्रेस को जिताया जाए, कांग्रेस की सरकार आनी चाहिए, बीजेपी की सरकार नहीं आनी चाहिए।
इसलिए उठती थी।
क्यों? अब देख नहीं रहे हो कि प्रेम कितना दिख रहा है दोनों में। अब देख लिया जाए कि उन लोगों के मन में कांग्रेस के लिए कितना प्रेम है, साफ साफ जाहिर हो रहा है, ठीक है। तो ये जग जाहिर है कि अगर प्रेम जाहिर होता है तो भैया क्या मामला है, क्या मसला है, ये साफ साफ नहीं बोलूंगा क्योंकि मेरे पास साक्ष्य नहीं है। अगर मेरे पास साक्ष्य होते तो खुलेआम बोलता और मुंह पे चला के इनको मारता और बढ़िया करारा जवाब देता इनको।
आने वाले वक्त में क्या लग रहा है, भारत इन हमलों का किस तरीके से जवाब देगा?
बढ़िया एकदम महा, एक नहीं बोला जाता है महा surgical strike, ठीक है, जिसकी गूंज पूरे विश्व में जाएगी और एक इतिहास लिखा जाएगा। इतिहास में ये भी लिखा जाएगा कि आतंकियों ने जम्मू kashmir में श्रद्धालुओं पे हमला किया था, जिसका जवाब भारत सरकार ने इतने तगड़े तरीके से दिया था कि आज भी पाकिस्तान में आतंकी पैदा होता है तो रोता है कि भैया मैं आतंकी तो बन जाऊंगा लेकिन भारत की तरफ नहीं जाऊंगा।
अच्छा, भारत में जो एक लिबरल गैंग है, इस हमले पे चुप क्यों है? यहाँ से लाखों करोड़ हजारों किलोमीटर दूर कुछ होता है वहाँ हमास में, तो उस पर तो आंसू बहाने लगते हैं, ऑल आईज ऑन रफा कह देते हैं, लेकिन ऑल आईज ऑन reasi क्यों नहीं कहते?
ये दाऊद के दलाल हैं, समझ गए। और दाऊद के दलाल पहले से इनकी, पहले से एक मानसिकता है कि बॉलीवुड का भी इस्लामीकरण किया जाए, पूरे देश का भी इस्लामीकरण किया जाए। इन लोगों का देख लीजिए ना, ये लोग क्या डालते हैं, ये लोग हमेशा डालते हैं। अभी हाल ही फिलहाल में जो हुआ था रफा पे, सबने डाला था, उसमें वरुण धवन भी था, कृति खरबंदा दी, ऐसे कई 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 एक्टर्स और एक्ट्रेस थे जिन्होंने डाला था ऑल आइज ऑन रफा। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, अब क्या तुम्हारे आंख आंख में क्या मोतियाबिंद हो गया है क्या भैया? मोतियाबिंद हो गया कि तुम लोग नहीं डाल रहे हो कि all eyes on Jammu Kashmir, all eyes on श्रद्धालु नहीं डालोगे क्योंकि आंख में मोतियाबिंद है। और सबसे पहले बात बोलूंगा, ये गद्दार है, ठीक है। एक फिर से ट्रेंड चलाना चाहिए हम लोगों को, बायकॉट बॉलीवुड, फिर से बायकॉट करना चाहिए इन लोगों के मूवी को। इन लोगों के मूवी को उठने भी नहीं देना चाहिए, इनके मूवी को मतलब इतना तरीके से पर्दे पे भी नहीं लगना चाहिए यार। इन लोगों की मूवी तो पर्दे पर भी नहीं लगना चाहिए, वैसा काम ही नहीं करते ये लोग। भारत को तोड़ने की मूवी बनाते हैं। इनकी पहले की मूवी देखो ना, जिसमें हमेशा दिखाया जाता था कि सनातन धर्म में ही जो पंडित होते हैं और जो टीका लगाते हैं वही गुंडे हैं, वही पीछे, यही तो दिखाते थे पहले। यही तो इन लोगों का पहले से ही एक होता है ना कि नियोजित, पहले से नियोजित इनका यही तरीका था कि भारत के सनातन, भारत भारत में जो सनातन धर्म है, सनातन धर्म को बदनाम किया जाए। लेकिन अब बहुत बढ़िया से जाग चुके हैं सनातनी, और सनातनी बढ़िया से रेलेंगे इनको। और दो से तीन दिन में दिन में आपको पता लगेगा कि कितनी बढ़िया रिलाई हुई है पाकिस्तान में, जो आतंकी पैदा होते हैं उनकी बहुत बढ़िया रिलाई होगी, आप टेंशन ना लीजिए।
modi जी छोड़ने वाले तो है नहीं, क्योंकि नौ तो मृत हो गए हैं और बाकी तीस से अधिक घायल हैं, जो कि छोटी संख्या तो नहीं है। अगर एक भी मरता है तो वो भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। जिस प्रकार से kashmir की हालत पहले हुआ करती थी, अब उस प्रकार से तो नहीं है, परंतु किसी भी बीमारी को, ठीक है, ठीक करने के लिए थोड़ा समय लगता है। लगता है पाकिस्तान अभी और वो समय क्या कहते हैं मांग रहा है कि भैया मुझे जो है और थोड़ा डोज दिया जाए दवाई का, तब जाके मैं मानूंगा। और आप देखिए कि ये वही पाकिस्तान है जो भारत के विपक्ष के जीतने की कामना भी करता है, ठीक है। जो फवाद चौधरी है, जो एक्स मिनिस्टर रहा पाकिस्तान का, वो केजरीवाल की जीतने की कामना करते हैं, वो राहुल गांधी जीतने की कामना करते हैं। तो ये चीज़ क्या दिखाता है? और ये वही पाकिस्तान जो है भारत के श्रद्धालुओं पर जो है हमला करता है, ठीक है, आतंकवादी हमला करवाता है। तो कहीं ना कहीं ये पूरी जो तस्वीर है ये बयां करती है कि भारत के हित के लिए कौन जरूरी है और भारत के अनहित के लिए कौन खड़ा है।
देश में बॉलीवुड का एक गैंग है जो रफाह पे आंसू बहाता है, लेकिन जम्मू के हमले पे चुप हो जाता है, दिखाई नहीं देता जम्मू का अटैक। ऐसा ये हम कहते हैं दोगलापन, इसे हिंदी में कहते हैं। ये क्यों बॉलीवुड दिखाता है?
देखिए, बॉलीवुड को ये बात मालूम है ना कि उनको पैसा वहां से सप्लाई हो रहा है। इस प्रकार से हम सुना करते थे जो दाऊद इब्राहिम है, ठीक है, वो किस प्रकार से बॉलीवुड को पहले चलाया करता था। आप देखिए, गुलशन कुमार जी की हत्या करवाई गई थी और उसको क्या नाम दे दिया गया। जितने भी भजन बनाया करते थे, इतने उत्तम भजन बनाया करते थे, ठीक है, उनको उनकी हत्या करवा दी। तो बॉलीवुड कहने के कुछ लोग तो प्रेशर से हैं, बाकी लोग पैसे बिक जाते हैं। ठीक है, जितने भी एक्ट्रेसेस हैं
तब भी बॉलीवुड प्रेशर से चलता था, आज भी प्रेशर से चल रहा है।
आज भी कहीं ना कहीं उसी मानसिकता से चल रहा है। ठीक है, ये रफा पे किस प्रकार से बोलते हैं और पूरा जो इकोसिस्टम इनका, वो जो टेक्नोलॉजी का भी है, इंस्टा इनका, फेसबुक इनका, यूट्यूब इनका, उस हिसाब से भी दबाते रहते हैं। अब जब क्या कहते हैं वहाँ पे जब ये हो जाता है हमला, तो उसके बाद जब चलाने का जो राइट विंग वाले जो हैं वो इसको चलाने का प्रयास करते हैं, वो चलता नहीं है। और बहुत कम लोग अब फोटो लगाएंगे, पोस्टर नहीं लगाएंगे, वो लोग बस लिख देते हैं कि हाँ भाई जो हुआ गलत हुआ, अब हमें जिम्मेदारी ठहराएंगे।
क्या लग रहा है सोशल मीडिया पे भी ऐसी पोस्ट और वीडियोज को दबाया जाता है इनके इकोसिस्टम?
की तरफ से।
देखिए, बिल्कुल दबाया जाता है। इस पूरे जो भारत के भी लोकसभा चुनाव हुए हैं, इस पूरे चुनाव को प्रभावित करने के लिए पूरा एक अमेरिका से कैंपेन चलाया गया है। ठीक है, अशोक श्रीवास्तव जो पत्रकार हैं वो बता दें किस प्रकार से जो है कांग्रेस ने स्वयं चिट्ठियां लिखी थी वे इन, इन चैनलों को जो बंद करा जाए, यूट्यूब चैनलों को, और जो है ताकि हमारा नैरेटिव आगे पुश हो जाए। देखिए, जितने भी यहाँ पर जो हिंदुत्व और सनातन की बात करते हैं, आप देखिए उन सभी चैनलों की आपको भी मालूम होगा सबकी व्यूअरशिप कम कर दी, चाहे वो आपका चैनल हो चाहे कोई और कोई चैनल हो जो हिंदुत्व सनातन है फिर देश हित की बात करता हो। सिंपल, आप जो चलो रिलीजन पे भी ना लो, किसी और चीज मत लो, जो देश हित की बात करते थे उन्हीं चैनलों को दबा दिया गया। तो कांग्रेस की मानसिकता ही यही है कि जो देश, देश हित की बात करेगा उस चैनल को दबा देंगे, और जो देश विरोध और जो जर्मन से कहते हैं कि खरीदा हुआ कोई व्यक्ति जो है वो बस जहर उगलता रहेगा देश के प्रति और उसको बस आगे बढ़ावा देना है। तो बस कांग्रेस और क्या कहते हैं जो पूरा ये जो बॉलीवुड गैंग है, इस प्रकार से बॉलीवुड ने भारत की क्या कहते हैं सभ्यता को नष्ट करा है। ठीक है, किस प्रकार से लोग बोलते हैं देवताओं का क्या कहते हैं गुनाहों का देवता, ठीक है, हवस का पुजारी, हवस का मौलाना सुना आपने? नहीं। ठीक है, गुनाहों का आपने मौलाना सुना क्या? नहीं सुना। तो मतलब ये हमारे दिमागों में डाला गया है। और ऊपर से ये लोग, अब देखिए सोनाक्षी सिन्हा फिर से मतलब किस प्रकार से लोग कह रहे हैं कि ऐसा हो कि फिर से लव जिहाद का चक्कर होगा, ये सब होगा, परंतु मानते नहीं है। कहीं ना कहीं जो भारत का युवा है इन सब इन सब के चक्करों में पड़ के जो अपना भविष्य खराब कर रहा है।